तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA second semester के हिंदी के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में आप सभी की हिंदी की जो परीक्षा है वो एमसीक्यू बेस पे होने वाली, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले, उन सभी छात्र व छात्राओं के लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। आपका सब्जेक्ट मेजर है तब आप मान लीजिए आपके यूनिवर्सिटी में जितने भी पेपर होंगे वो सारे एमसीक्यू होंगे, ठीक है, तो आपके लिए तो महत्वपूर्ण है ही। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ लिखित होने वाली हैं, रिटर्न और रिटर्न होने वाली हैं, और उसमें से एक सब्जेक्ट होता है, मान लीजिए आपके चार सब्जेक्ट हैं, ठीक है, जिनमें से तीन रिटर्न होंगे, एक आपका माइनर का पेपर होगा जो कि आपका ऑब्जेक्टिव होगा, यानी कि एमसी का टाइप होगा। तो अगर मेजर है तब भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। अगर आपका सब्जेक्ट कोई एक सब्जेक्ट माइनर है जो कि आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव पे होगी माइनर की, ठीक है, तो उन सभी भी छात्र व छात्राओं के लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। तो चलिए आते हैं आज की इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। पहला प्रश्न है कि देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में हुआ आ, माना जाता है। तो देवनागरी लिपि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है एग्जाम में, इस बार भी आएगा तो ध्यान रखेंगे। और ये गुजरात का, ठीक है, सर्वप्रथम प्रयोग में लाया जाने वाला जो राज्य है वो गुजरात है। इसी में सबसे पहले देवनागरी लिपि की शुरुआत हुई थी, बहुत ही पॉपुलर माना जाता है क्वेश्चन ये, और कई बार आ भी चुका है, तो ध्यान रखेंगे, सही उत्तर दा हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से फिर से सुन लीजिए, BA second semester subject है आपका हिंदी, प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है karyalayi hindi aur computer। तो जितने भी प्रश्न आएंगे इस बात को ध्यान रखें, karyalayi hindi से जुड़े होंगे, यानी कि कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे ऑफिस से संबंधित, कार्यालय से संबंधित, कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे कंप्यूटर से जुड़े, ठीक है, क्योंकि ये प्रश्न पत्र का ही नाम है तो इससे जुड़े क्वेश्चन आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, तो ये आपको बताना है। तो इनमें से जो देवनागरी में लिखी जाती है उस भाषा का नाम है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, मराठी। सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है, तो हिंदी जो है वो नागरी लिपि में लिखी जाती है, इस बात को ध्यान रखेंगे। हिंदी जो है वो किस लिपि लिपि में लिखी जाती है, तो वहाँ पर आपको लिखना है नागरी लिपि में हिंदी लिखी जाती है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया देवनागरी लिपि में स्वर वर्णों की संख्या बताइए। स्वर्ण जो होते हैं, ठीक है, वह वर्णों की संख्या कितनी है, स्वर वर्णों की, ठीक है, स्वर वर्णों की संख्या कितनी है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इलेवन, ठीक है, देवनागरी लिपि में स्वर वर्णों की संख्या ग्यारह होती है। अगला प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, तो ध्यान रखेंगे ये बात कही गई अनुच्छेद 343 में, आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा की मान्यता कब प्रदान की गई है, किस सन में प्रदान की गई, ये आपको बताना है, ठीक है। रखेंगे 14 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को मान्यता दी गई है। अगला कि भारत की राजभाषा कौन सी है, तो जैसे क्वेश्चन आ जाए भारत की राजभाषा क्या है, तो वहाँ पर आपको सही उत्तर, जैसे कि इस तरह के ऑप्शन दिए जाएंगे तो वहाँ पर हिंदी आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है, कि हिंदी राजभाषा है।
अगला प्रश्न है कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है? जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है यानी कि संविधान है, उसमें अनुच्छेद एक तीन सौ इक्यावन इसमें किस चीज़ के बारे में वर्णन किया गया है? तो ध्यान रखेंगे उसमें यूज़ मतलब कि वर्णन किया गया हिंदी भाषा के विकास संबंधी किसके बारे में वर्णन किया गया है, इस बात को ध्यान रखेंगे। द नंबर सही उत्तर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है आप सभी के लोगों के समस्त ध्यान से सुनेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन ये भी है। क्वेश्चन ये है कि देवनागरी का सर्वप्रथम प्रयोग किसके शिलालेख में हुआ है? तो देवनागरी का सर्वप्रथम प्रयोग जो है कौन से जो हमारे इतिहासकार रहे हैं उनके शिलालेख में हुआ, उनका नाम है जय भट्ट के शिलालेख में हुआ, याद रखेंगे। आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि देवनागरी का विकास माना जाता है कौन सी ए, मतलब कि लिपि से, ठीक है। तो देवनागरी का जो विकास है वो माना जाता है ठीक है ब्राह्मी लिपि से, सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी विशेषता क्या है इन ऑप्शनों में से? तो देवनागरी लिपि की जो सबसे बड़ी विशेषता है वो है ऑप्शन नंबर द, सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि होना, एक धुन के लिए एक संकेत होना, ये बहुत बड़ी विशेषता है देवनागरी लिपि की, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन विशेषता देवनागरी में नहीं है? तो इनमें से एक विशेषता जो है वो देवनागरी लिपि में नहीं है, वही आपको बताना है। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, विकास की दृष्टि से यह लिपि ब्राह्मी एवं खरोष्ठी की समकालीन है। द नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि देवनागरी लिपि मूलतः क्या है? तो देवनागरी लिपि जो है वो मूलतः, ठीक है, अक्षरात्मक है, ठीक है, अक्षरात्मक है, ध्यान रखेंगे। ब नंबर सही उत्तर होगा इस प्रश्न का। और अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी लिपि नहीं है, मतलब एक कौन सी लिपि है जो नहीं है, बाकी सभी हैं। तो ध्यान रखेंगे अंग्रेजी एक लिपि नहीं है, बाकी अरबी, गुरुमुखी, देवनागरी ये सब लिपि हैं और अंग्रेजी नहीं है। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गठित लिपि लिपि सुधार परिषद की अट्ठाईस उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुई बैठक की अध्यक्षता की गई थी किसके द्वारा? ये अध्यक्षता की गई थी तत्कालीन उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के नेतृत्व में, ध्यान रखेंगे, बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ध्यान रखना है, सही उत्तर इसका हो जाएगा आचार्य नरेंद्र देव जी अध्यक्ष थे सुधार समिति के देवनागरी लिपि के, और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला है कि नागरी लिपि सुधार समिति के संयोजक कौन थे? तो देवनागरी सुधार समिति के संयोजक का नाम था काका कालेलकर, ठीक है, काका कालेलकर, हाँ नंबर सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है कि किस विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोपन लिपि स्वीकार करने का सुझाव दिया था? तो बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, सही उत्तर इसका हो जाएगा सुनीत कुमार चटर्जी, ठीक है। सुनीति कुमार चटर्जी विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोपन लिपि स्वीकार करने का सुझाव दिया था। सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में या फिर निम्नलिखित शब्दों के मूल शब्द तथा उसमें लगे प्रत्यय का एक युग्म गलत है, वो कौन सा है? बाकी सब सही, एक गलत है, तो वो है ध्यान रखेंगे बचपन, ठीक है। क्या है? बचपन, यही एक गलत है, बाकी सब सही है। अगला प्रश्न है कि प्रमाणिक शब्द के मूल शब्द और प्रत्यय का सही अलगाव है, तो इनमें से जो एक प्रमाणिक शब्द के मूल शब्दों का प्रत्यय का सही जो अलगाव है वो है प्रमाण प्लस एक, सही उत्तर हो जाएगा बा नंबर। अगला है कि किस शब्द में तद्धित प्रत्यय का योग है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आ नंबर सुनहरा। अगला है कि तद्धित प्रत्यय का उदाहरण कौन सा नहीं है इन ऑप्शन में से, तो वो है सिलाई नहीं है, बाकी सभी हैं, ठीक है। अगला है कि लौकिक शब्द में प्रत्यय है, जो लौकिक वर्ड है इसमें कौन सा प्रत्यय है इन ऑप्शनों में से, तो इसमें है अनुवाद, कौन सा, एक मिनट, हाँ, लौकिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है, तो इसमें है एक प्रत्यय, ठीक है। क्या है? दा नंबर से उत्तर एक प्रत्यय है। प्रत्यय रहित शब्द कौन सा है इन ऑप्शनों में से, तो प्रत्यय रहित जो शब्द है वो है अनुवाद, दा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि जिन ध्वनियों के संयोग से शब्द का निर्माण होता है उन्हें क्या कहते हैं, तो जिन ध्वनियों के, ठीक है, जुड़ाव से या फिर संयोग से शब्द का निर्माण होता है उसे कहते हैं स्वानिम, ठीक है, स्वानिम कहते हैं। द नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि भाषा की चार विशेषताएं दी गई हैं, इनमें से जो गलत विशेषता है उसे आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें से एक गलत विशेषता है वो है भाषा पैतृक संपत्ति होती है, ठीक है। भाषा जो होती है वो पैतृक संपत्ति होती है। आपने देखा होगा जो आपका बच्चा बोल, मतलब कि आपके जो बाबा जी बोल रहे हैं वही दादाजी बोल रहे हैं, वही इसी तरह आपके पिताजी बोल रहे हैं उसी तरह आप भी बोलते हैं लगभग लगभग, ठीक है। तो ये क्या होता है, भाषा जो होती है वो पैतृक संपत्ति होती है जो आपकी पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है। बाद में वो तो माहौल के अकॉर्डिंग उसको चेंज किया जा सकता है। अगर माहौल नहीं रहेगा तो आप सेम टू सेम अपने जैसे आपके जनरेशन है वैसे ही आप बोलेंगे, ठीक है। तो ब नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि पारभाषिक शब्द है, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। पारिभाषिक शब्द जो है वो है आवंटन इनमें से, और ये सब क्वेश्चन पिछले वर्ष पूछे भी गए थे, ध्यान से देख लीजिए। ब नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि पारिभाषिक शब्दावली की कौन सी एक विशेषता है इन ऑप्शनों में से, तो पारिभाषिक शब्दावली की जो विशेषता है वो है निश्चित अर्थ होना। क्या होना? निश्चित अर्थ होना। सा नंबर सही उत्तर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्द ऐसे शब्द को कहते हैं जो रसायन, भौतिक, दर्शन, राजनीति आदि विभिन्न विज्ञानों या शास्त्रों के शब्द होते हैं। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? तो उनतीस का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा होगा, ठीक है। भोलानाथ तिवारी जी हैं, ठीक है, इन्हीं का कथन है। अगला प्रश्न है कि विधिक शब्दावली का संबंध किससे है इन ऑप्शनों में से? तो विधिक शब्दावली का जो संबंध है वो न्याय व्यवस्था से है, यानी किसी चीज़ का न्याय दिलाना किसी भी चीज़ को, ठीक है। तो न्याय सिस्टम से है, जस्टिस सिस्टम से है। आ नंबर सही उत्तर होगा, काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। अगला कि पारिभाषिक शब्द के निर्माण की प्रक्रिया के लिए क्या आवश्यक होता है? तो पारिभाषिक मतलब कि किसी भी चीज़ की परिभाषा देना या फिर किसी चीज़ का अर्थ निकालना, उस शब्द के निर्माण की प्रक्रिया के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है या फिर किस चीज़ की आवश्यकता है, क्या आवश्यक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर उपयुक्त में से सभी, क्योंकि इन सभी चीज़ों की ज़रूरत होती है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द. अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्द के निर्माण के लिए क्या आवश्यक है इन ऑप्शनों में से? तो पारिभाषिक शब्दों के निर्माण के लिए जो आवश्यक है वो है ग्रहण, सृजन, संचयन एवं अनुकूलन। ये सभी जरूरी हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा द नंबर उपयुक्त में से सभी सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि उपसर्ग से निर्मित पारिभाषिक शब्द है, तो उपसर्ग से निर्मित पारिभाषिक जो शब्द है वो है, ध्यान रखेंगे उपयुक्त में से सभी, क्योंकि उपसर्ग से निर्मित पारिभाषिक शब्द अधिकार भी है, अतिक्रमण भी है, उप मंत्रालय भी है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा द नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला है कि अर्ध पारिभाषिक शब्द कौन सा है? तो अर्ध पारिभाषिक शब्द इन ऑप्शनों में से कौन सा है, ध्यान रखेंगे, वो है वे शब्द जो सामान्य और पारिभाषिक शब्द के बीच, आ, वे शब्द जो सामान्य और पारिभाषिक शब्दों के बीच शब्द होते हैं उनको हम लोग अर्ध पारिभाषिक शब्द बोलते हैं। सा नंबर सही उत्तर होगा इसका। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप सभी के समस्त, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं और आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम में।
क्वेश्चन ये है कि पारिभाषिक शब्दावली की विशेषता बताइए। तो पारिभाषिक जो होती है शब्दावली, उसकी क्या विशेषता है? पारिभाषिक जो शब्दावली एक होती है शब्दों की, उसकी क्या क्वालिटी है? एक विशिष्ट क्षेत्र में एक विशिष्ट अर्थ की अभिव्यक्त होता है, या फिर अर्थ की सुनिश्चितता होती है, या फिर मूल या ऋण होता होना है। तो ध्यान रखेंगे पारिभाषिक शब्दावली की जो प्रमुख विशेषता है इन ऑप्शन में से वो कौन सी, अगर आपको बताना है तो बता सकते हैं। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, क्योंकि पारिभाषिक शब्दावली की विशेषताएं सभी हैं, अर्थ की सुनिश्चितता, मूल या ऋण होना, विशिष्ट क्षेत्र में एक विशिष्ट अर्थ की अभिव्यक्त करना, ये तीनों के तीनों, इसलिए सही उत्तर दा होगा। अगला प्रश्न है कि समास से निर्मित पारिभाषिक शब्द है। तो समास से निर्मित पारिभाषिक जो शब्द है, ध्यान रखेंगे, वो ग्राम पंचायत है, या फिर आकाशवाणी है, या फिर सहकारी बैंक है, या फिर उपयुक्त में से सभी हैं। तो ध्यान रखेंगे 36 नंबर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, आकाशवाणी। समास से निर्मित पारिभाषिक जो शब्द है वो आकाशवाणी है। अगला प्रश्न है कि संधि प्रक्रिया से निर्मित पारिभाषिक शब्द कौन सा है? तो संधि प्रक्रिया से निर्मित पारिभाषिक जो शब्द है वो है उपयुक्त में से सभी, क्योंकि जिलाधिकारी भी है, ठीक है, कुलाधिपति भी है, अभ्यावेदन भी है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त कि पारिभाषिक शब्दावली तैयार करने वाली सरकारी संस्था कौन सी है इन ऑप्शनों में से। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग। यही पारिभाषिक शब्दावली तैयार करने की एक सरकारी संस्था या फिर इंस्टीट्यूट है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कृतिदेव, जिसको कुर्तीदेव भी बोलते हैं, फांट की लिपि कौन सी है? तो कृतिदेव फांट की जो लिपि है, ध्यान रखेंगे, वो देवनागरी लिपि है। इसको कुर्तीदेव भी बोलते हैं कभी कभी, आप लोग सुने भी होंगे कृतिदेव या फिर कृतिदेव, ठीक है, देवनागरी लिपि है, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक भाषा विज्ञान का जनक कौन है? तो ध्यान रखेंगे आधुनिक भाषा विज्ञान का जो जनक है वो कौन से विद्वान है इसमें से। सही उत्तर इसका हो जाएगा स नंबर, ठीक है, सो स्यूर आधुनिक भाषा आधुनिक भाषा विज्ञान के जनक है, याद रखेंगे। इसी तरह आपको ऑप्शन दिए जाएंगे तो वहाँ पर आपको, ठीक है, सो स्यूर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यानी कि सो स्यूर प्रमुख विद्वान है, यही इसके जनक है, ठीक है। अगला है कि भाषा विज्ञान की दृष्टि से प्रयत्न लाघव का अर्थ है, भाषा विज्ञान की दृष्टि से प्रयत्न लाघव का अर्थ क्या है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर उच्चारण की सुविधा, यही है इसका अर्थ, ध्यान रखेंगे, द नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि टंकसाली भाषा किसे कहते हैं?
तो टंकशाली भाषा जो है वो हम कहेंगे परिनिष्ठित भाषा को। टंकशाली भाषा हम कहेंगे परिनिष्ठित भाषा को, ध्यान रखेंगे। सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से भाषा की प्रमुख प्रकृति कौन सी है? तो इनमें से भाषा की प्रमुख जो प्रकृति है, ध्यान रखेंगे, वो है पारिभाषिक। एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, निम्नलिखित में से भाषा की प्रमुख प्रकृति कौन सी है? ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जटिलता से सरलता की ओर, मतलब कि कठिनाइयों से मतलब आसान की ओर, इस तरीके से समझ लीजिए, जटिलता से सरलता की ओर। अगला प्रश्न है कि न्यायालयी भाषा में शब्द और उसके अर्थ में क्या रहती है? तो न्यायालयी भाषा में शब्द और उसके अर्थ में जो रहती है, ध्यान रखेंगे, वो होती निश्चितता होती है। ठीक है, मतलब कोई चीज़ हो गया तो निश्चय हो गया, निश्चितता होती है। आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि कोई भी बोली या भाषा मानकता प्राप्त करने पर हो जाती है, सरल हो जाती है, सरस हो जाती है, भावपूर्ण हो जाती है, फिर ठीक है, दुरूह हो जाती है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, वो हो जाती है सरल। ठीक है, अगला है कि एकाक्षरी भाषा परिवार से क्या तात्पर्य है? तो एकाक्षरी भाषा परिवार से जो मतलब है वो होता है चीनी भाषा परिवार से, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा ब नंबर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भाषा विज्ञान के तत्वों को व्यक्त करने वाली विशेष शब्दावली को क्या कहते हैं? तो भाषा विज्ञान के तत्वों को व्यक्त करने वाली जो विशेष शब्दावली होती है उसको हम लोग कहेंगे पारिभाषिक शब्दावली। सही उत्तर इसका दा हो जाएगा, ध्यान रखें, काफ़ी हेल्पफुल और टॉप लेवल क्वेश्चन है। तो इसी तरह आपकी परीक्षा में कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो धीरे धीरे करके हम आपके एग्जाम की तैयारी कराते रहेंगे और आप लोग डेली क्लासेस ज्वाइन करिए ताकि आपको एग्जाम में हेल्प मिले। बाकी आपका अपना ही चैनल है success2u, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पीडीएफ के लिए Telegram और व्हाट्सएप पे ज्वाइन हो जाइए, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। जय हिंद।